दैनिक मजदूर की बेटी ने जीता goldmedal. हुनर की मिसाल 11 साल की नीरा कुमारी। महाराष्ट्र में आयोजित Laser Run Champion 2023 में जीता Gold.
तेईस वर्षों से मार्बल्स, टाइल्स, ग्रेनाइट का बादशाह कृष्णा मार्बल्स की दुकान, गौशाला रोड, Dumka. मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। ऐसा ही कुछ कर दिखाया है Dumka के मकरों की बेटी नीरा कुमारी ने। पिता दैनिक मजदूर हैं, लेकिन बेटी का हौसला मजबूत है। महाराष्ट्र के अहमदनगर में आयोजित modern pentathlon federation of India के द्वारा सिक्स Laser Run Championship का आयोजन किया गया, लेकिन एक 11 साल की नीरा कुमारी ने जो कारनामा कर दिखाया है वो उससे स्टार बन गई हैं। चारों तरफ उसकी तारीफ हो रही है। इस बच्ची का वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वायरल हो रहा है। इसका कारण इसकी गरीबी नहीं, इसका हुनर और टैलेंट है जो इसे आज स्टार बना दिया है। बच्ची ने लेजर रेस प्रतियोगिता में भाग लिया और अपने राज्य के लिए स्वर्ण पदक जीता।
नमस्कार, जोहार आदाब, मैं हूं आपका आज़ाद और आप देख रहे हैं Johar News. कहते हैं गरीबी किसी भी चीज़ के लिए बाधा नहीं होती। यदि आप में जज्बा हो कुछ करने का तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं। उसी का जीता जागता उदाहरण है नीरा कुमारी। नीरा कुमारी झारखंड की उपराजधानी Dumka में रहती है, जो बेहद ही गरीब है और इस गरीबी में पल करके उन्होंने एक ऐसा कारनामा कर दिया है कि आज पूरे ज़िला में नहीं पूरे राज्य में इसका नाम हो रहा है। हम बताएंगे कि नीरा कुमारी ने आखिर वो क्या काम किया है, लेकिन उस काम को और उस मेडल के बारे में बताने से पहले हम बता दें नीरा कुमारी ने किस चीज़ में बाजी मारी है उसके बारे में बताने से पहले आपको हम बता दें कि नीरा कुमारी जो बेहद ही गरीब पिछड़े परिवार से हैं, जो बमुश्किल दो वक्त का रोटी का जुगाड़ कर पाते हैं। आप इसका घर यदि देखेंगे तो घर देख के भी आपको अफसोस होगा कि आज के इस युग में इस तरह की स्थिति भी लोगों की बनी हुई है। तमाम राजनीतिक दल, तमाम सरकारें बड़े-बड़े वादा करते हैं कि हमने विकास की गंगा बहा दी है, लेकिन वह गंगा झारखंड की उपराजधानी में देखने को नहीं मिलेगी। और बात जब यहाँ के आदिवासी का हो, बात जब यहाँ के घटवार-घटवाल-समाज की हो, बात जब यहाँ के पहाड़िया समाज के हो, तो विकास यहाँ से कोसों दूर नज़र आ रही है। लेकिन उस अंधकार भरे जीवन में एक रोशन देता नीरा कुमारी का नाम आज पूरे राज्य के लिए गौरवान्वित करने वाली बात है, क्योंकि नीरा कुमारी ने काम ही ऐसा कर दिया है। छह बहनों में से तीसरा, तीसरे नंबर की ये बहन है। इसके पिता मजदूर है, मम्मी भी मजदूरी करती है, लेकिन इस नीरा कुमारी का बचपन अपने नाना नानी के घर में बीता है और हाल ही में national laser razor championship, national laser razor championship जो महाराष्ट्र में हुआ था, उस महाराष्ट्र में जब इस प्रतियोगिता का आयोजन किया गया तो नीरा कुमारी ने वहाँ goldmedal जीता। ये जानकर आप भी ताज्जुब होंगे कि इस तरह के जो पिछड़े इलाकों से निकल के बेटियाँ पूरे राष्ट्रीय स्तर पर नाम जब रोशन करती हो तो आप भी आश्चर्य करेंगे। लोग बड़े-बड़े कोचिंग संस्थानों में जाते हैं, बड़े-बड़े कोचिंग लेते हैं, लगातार कई कोचेस के देखरेख में तमाम काम होती है, लेकिन बेहद ही निर्धन परिवार से बिलोंग करने वाली नीरा कुमारी, जो Dumka शहर से लगभग 20 किलोमीटर मकरो गांव में स्थित है इसका गांव, और वहां से र-, वहां रह करके इन्होंने राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बनाई है। अ, laser run champion, अ, runchampionship में goldmedal जीता है। तो चलिए हम पहले बात करते हैं नीरा कुमारी से कि उसकी उम्र कितनी है। पहले ये बताइए आपका नाम क्या है, पूरा नाम बताइए।
नीरा कुमारी।
और उम्र कितना है आपका?
ग्यारह।
ये ग्यारह साल की बेटी है और ग्यारह साल में वह कारनामा कर दिखाया है कि लोग भी सोचते हैं, ना कोई गाइडलाइन, ना कोई ऐसा परिवार, बड़ा परिवार, बेहद ही निर्धन और गरीब परिवार से बिलोंग करने वाली नीरा कुमारी ने ग्यारह साल की उम्र में महाराष्ट्र में gold medal goldmedal जीता है, वो भी Laser Run में, जो एक लोकप्रिय खेल है पूरे देश में। तो आप बताइए नीरा जी, स्कूल में पढ़ाई करते हैं, किस क्लास में?
फाइव क्लास में।
कहाँ का स्कूल है? मैंने बगल में सरकारी स्कूल में।
मत सरकारी स्कूल में।
अच्छा ये बताइए, यहाँ से, अ, जो है आपको कौन समझाता है, बताता है कि खेलना चाहिए, कूदना चाहिए, कौन आपका गाइडलाइन करता है?
मामा।
मामा। क्या नाम है मामा का?
नंदलाल राय।
नन्ना। और घर में कौन कौन है?
घर में हाँ।
नाना नानी है? नाना नानी क्या करते हैं? नाना नानी प्यार करते हैं तुमको?
हाँ।
और लड़ाई कर कौन करता है घर में सबसे ज़्यादा?
दीदी।
दीदी। लड़ाई झगड़ा होता है?
हाँ।
चलिए, मामा कितना प्यार करते हैं?
बहुत।
बहुत। फाइव क्लास में पढ़ाई कर रहे हैं।
हाँ।
कौन कौन सब्जेक्ट पसंद है?
हिंदी, गणित, पर्यावरण।
पढ़ के क्या बनना है? पढ़ाई लिखाई करके क्या बनने का सपना है आपका?
अब
खेलते हैं कुछ कबड्डी वबड्डी?
हाँ।
तो कौन कौन खेल खेलते हैं? नहीं मालूम।
नहीं।
अच्छा अभी आप आपका हाथ में देखिए क्या था हाथ में जो सामान लेकर जा रहे थे सूप में?
कटहल।
कटहल का क्या बनता है?
सब्ज़ी।
सब्जी बनता है, उसका सब्जी खाते हैं। अपने से कटहल तोड़े हैं?
नहीं।
कौन तोड़ा?
नाना जी लाकर लाए हैं।
नाना जी। अच्छा ये पानी कितना दूर से आप लोग लेकर आते हैं? आप बर्तन भी धो लेते हैं?
हाँ।
वाह, नानी का हाँ मतलब काम में हाथ बटाते हैं कि मामी का काम में हाथ बटाते हैं?
नानी।
आपको बता दें कि 11 साल की नीरा कुमारी जो महज मतलब 11 साल की है, सारे काम घर की करती है। यहाँ से लगभग कुछ दूर मतलब हाफ किलोमीटर दूरी से ये पानी लाती है, घर में कामकाज करती है, पढ़ाई करती है और उसके बाद ये goldmedal लाती है। ये goldmedal जो कईयों का सपना होता है, उस सपने को साकार कर रही है नीरा कुमारी। वही ये वही नीरा कुमारी है जिसपे तमाम राजनीतिक दल राजनीति भी करते हैं, लेकिन आज इन्होंने goldmedal जीता है। लेकिन अब तक ना यह नेता नज़र आ रहे हैं ना कोई और। आप इनके घर की तस्वीरें, घर का वीडियो यदि आप देखेंगे तो आप भी सोचेंगे कि क्या नीरा कुमारी ने जो ये मेडल जीता है, इस मेडल के बदले उन्हें और क्या चीज़ मिल रहा है। बेहद ही निर्धन परिवार से बिलोंग करती है। हमारे साथ उसके मामा भी हैं, उनसे हम बात करते हैं कि कैसे उन्होंने सोचा कि इसे इस Laser Run Championship में भाग लेने के लिए भेजा जाए। तो आप बताइए कि कैसे आप लोग प्लान किए कि इसको Laser Run Championship में बाहर भेजा जाए?
सर ये पहले से ही रनिंग करती थी सर।
हम्म,
आ, इनको लगभग एक साल हो गया है रनिंग करते हुए। तो हम लोग जो महाराष्ट्र में हुआ ना चैम्पियनशिप तो उसमें मेरा जो कोच है धनबाद का उन्होंने बोला कि अगर वहाँ अगर कोई ऐसी है जो दौड़ती है छोटी बच्ची तो उनका ट्रायल दीजिए और तुम अपना भी ट्रायल दीजिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो हम लोग ट्रायल दिए और फिर हम लोग का वहाँ सिलेक्शन हो गया सर राज्य में।
हम्म, हम्म।
इसके बाद हम लोग को वहाँ ले गया सर महाराष्ट्र।
फिर महाराष्ट्र में आप कभी सोचे थे कि आपका जो भगनी है जाएगी डायरेक्ट क्या कहते हैं goldmedal लेकर आ जाएगी?
हाँ सर goldmedal आएगी हम जानते थे सर।
हैं?
हमको पता था सर ये goldmedal लाएगी।
आपको पता था, पूरा विश्वास था।
पता बड़ा विश्वास था सर इसके ऊपर।
अच्छा, जब से ये goldmedal लाई है, जब लोगों ने जाना, आसपास मुखिया वगैरह गांव के लोग जाना, तो आए कि नहीं मिलने के लिए?
हाँ सर। हाँ सर आए हैं।
क्या बोलते हैं वो लोग?
बस सब कोई खुश हैं सर अभी और सबको इनको बधाई दिया है सर सबको।
हम्म। और शहर से कभी कोई अधिकारी वगैरह ऐसे कोई?
शहर से वही पंचायत सचिव आए हैं सर और इनका सारा डॉक्यूमेंट्स ले गए हैं।
हम्म। क्या आश्वासन दिए हैं?
हाँ सर दिए हैं कि हो।
आश्वासन कुछ मिला है कि नहीं?
सर अभी तो हम कुछ नहीं बोल सकते हैं।
ओ अभी कुछ नहीं बोलते। इसकी इच्छाएं क्या बहुत कम बोलती है क्या ये?
हाँ सर ये बहुत कम बोलती है। इनका सर ये दौड़ेगी ये नेशनल चैम्पियनशिप खेलेगी और olampic भी जाएगी सर और पढ़ाई में भी अच्छी है सर ये पढ़ेगी।
पढ़ाई भी अच्छी है। तो बता दे महज ग्यारह साल की है नीरा, जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता है नेशनल Laser Run Championship में। और ये इसके साथ मामा थे। मामा को बहुत ज़्यादा ही विश्वास था कि ये हमारी जो भगनी है ज़रूर goldmedal लाएगी और मामा का जो सपना है उस सपने को साकार किया है। तो पापा हैं कि नहीं? पापा बाहर चले गए हैं अभी काम करने।
बाहर चले गए काम करने।
पापा को बताएं कि नहीं हमको goldmedal मिला है?
हाँ।
तो स्कूल में मालूम है कि सबको goldmedal मिला है नीरा को?
हाँ, सबको मालूम है।
तो क्या बोलता है स्कूल में सब? स्कूल में क्या बोलता है सब कि नीरा इधर आओ दौड़ के दिखाओ?
नहीं बोलता है।
नहीं, स्कूल में सब दौड़ता बच्चा तो उससे पहले तुम दौड़ जाती है।
हाँ।
पूरा दौड़ने में सुबह शाम दौड़ती है,
सुबह हम सिर्फ सुबह जाते हैं।
सुबह दौड़ती है नहीं?
हाँ।
तो ये नीरा कुमारी है जो ग्यारह साल की है, पाँचवा में पढ़ती है, मामा के सपने को साकार किया है और इन्होंने modern pentathlon federation of India के द्वारा तत्वावधान से ये चैम्पियनशिप का आयोजन महाराष्ट्र में हुआ था। और महाराष्ट्र में जब हुआ प्रोग्राम तो इन्होंने राज्य का प्रतिनिधित्व किया और राज्य का प्रतिनिधित्व में के बाद इनका ये goldmedal इन्हें मिला। तो चलिए अब आपको हम नीरा कुमारी के घर के अंदर लेकर जाते हैं कि घर की स्थिति क्या है, तो हम दिखाते हैं। चलिए नीरा, अब आपका घर देखेंगे हम। तो तस्वीरों हम दिखाएंगे कि ये नीरा कुमारी है। चलिए इधर ये ये है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये वही घर है जहाँ नीरा कुमारी रहती है। टा, टाली का घर है और ये दीवार आप देख के बता सकते हैं कि हमारा झारखंड कितना समृद्ध और विकसित हो गया है। तमाम तरह के बड़े वादे हैं होते हैं, अब वाह दिसुम अब राज की बात होती है, लेकिन अब इस राज्य में बिजली उजली है कि नहीं घर के अंदर?
नहीं है। खराब।
ल- अभी लाइट खराब, लाइट चला गया है। और तो यही घर है। आप देख सकते हैं कि किस तरह घर है। अब काफ़ी अंधेरा है इस घर में, आ, लाइट नहीं रहने के कारण। हालांकि पूरा मिट्टी का एक कच्चा मकान है ये, और इस कच्चे मकान में रह के, पढ़ के, खेल के, कूद के नीरा कुमारी ने लाया है goldmedal. और हम आगे दिखाएंगे कि नीरा कुमारी कहाँ पढ़ाई करती है। तो चलिए हम पूरा घर का तस्वीरें वो दिखा रहे हैं। तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं कि ये तमाम घर जो है नीरा कुमारी का है। यहीं से रह करके उन्होंने पढ़ाई किया। नानी घर में रहती है, नाना नानी के पास। और इसके पापा जो है वो बाहर काम करते हैं, मजदूरी का काम करते हैं, लेबर हैं, मम्मी भी काम करती है। ये वो ये वो घर है और यहाँ पर ये नीरा कुमारी यहीं पर रहती है, सोती है और यहाँ पर पढ़ाई करती है। आपको दिखा रहे हैं तस्वीर। तो ये एक सुखद चीज़ है और गौरवान्वित करने वाली बात है पूरे राज्य के लिए, ख़ास तौर पे Dumka वासियों के लिए, कि Dumka की बेटी नीरा कुमारी ने महज 11 साल में महाराष्ट्र में हुए चैंपियनशिप में goldmedal जीता है। तो ये नीरा कुमारी का ये कमरा है, यहीं पर नीरा कुमारी पढ़ाई करती है ना, यहाँ पढ़ाई करती है, यहीं सोती है।
हाँ। यहीं सोते हैं।
तो आप देखिए तस्वीर हम आगे दिखाएंगे, देखिए किस तरह से घर है। ऊपर ये है, इसको हम लोग कहते हैं कि यहाँ लकड़ी उकड़ी रखने के, इसको क्या कहता है, कोठा।
कोठा।
हाँ, इसको कोठा कहते हैं। ये कोठा है और पूरा कच्चा मकान है, ये पूरा मिट्टी का बना हुआ है। ये खटिया है, इसी खटिया में यहाँ पर रह के पढ़ाई करती है। बेहद ही निर्धन परिवार से बिलोंग करने वाली नीरा कुमारी ने वह कारनामा कर दिखाया है जो इस कारनामे को करने के लिए बड़े-बड़े लोग सोचते हैं। और 11 साल की महज इस उम्र में, ये मुर्गी किसका है सब?
नानी का इस
हाँ, मुर्गी तुम पकड़ती है कि नहीं, जानती है कि नहीं?
नहीं।
नहीं। आप देख रहे हैं नीरा कुमारी को हम दिखा रहे हैं, देखिए ये नीरा कुमारी, इसकी तस्वीरें देखिए। बहुत बेहद ही निर्धन परिवार से बिलोंग करती है। अभी भी आशा है कि आगे बहुत कुछ हम कर सकते हैं यदि हमें वो सुविधाएं फैसिलिटी दी जाए। लेकिन दुख की बात यह है कि अब तक तमाम राजनीतिक रोटियां सेकने वाले नेता और अधिकारी अब तक यहाँ पहुँच नहीं पाई है। कुछ लोग टेलीफोनिक बात हुई है लेकिन अब तक आ जाना चाहिए था, लेकिन वो यहाँ आए नहीं हैं। लेकिन नीरा कुमारी ने जो काम किया है वह उस काम से पूरे शहरवासी खुश है। बधाइयाँ भी अगल-बगल के लोग दे रहे हैं, लेकिन अभी भी नीरा कुमारी को उम्मीद है कि सरकार उसके लिए कुछ, तो ये बातें है निकल के आई है। शहर में तमाम खुशी का माहौल है, अगल बगल का गांव में खुशियाँ का माहौल है। ये पूरा पंचायत, ये, ये कौन सा पंचायत हुआ? ये गादी कोरैया पंचायत है जो Dumka प्रखंड में, Dumka जिला के Dumka प्रखंड में है गादी कोरैया।
गादी कोरिया।
और उसी प्रखंड में रह करके, उसी पंचायत में रह के मकरो गांव, मकरो गांव हुआ, तो मकरो गांव में रह करके इस बेटी ने परचम लहराया है।
मकरो गांव हुआ।
लेकिन अब उम्मीद है यदि सरकार के द्वारा, यदि यहाँ के Dumka प्रशासन के द्वारा कोई सुविधा इन्हें मिलती है तो ये कई चीज़ें कर सकती है। आप लोग लगता है कि कुछ फैसिलिटी वगैरह मिलता है तो और कुछ कर सकती है, ट्रेनिंग वगैरह अगर बढ़िया मिल जाती,
हाँ सर, कर सकती है ये। अच्छा सिवा हाँ सर, अगर ट्रेनिंग अच्छा हुआ सर, कोच अच्छा मिल गया तो ये कर सकती है, बहुत अच्छा कर सकती
रेसिंग का लाइन में भी आगे जा सकती है, दौड़ में भी,
है। हाँ सर, दौड़ में ही जा सकते हैं ये। हाँ बहुत दौड़ती है सर।
दौड़ में काफ़ी दौड़ती है। आपको बता दें कि सुबह ये दौड़ती है और दौड़ में बहुत कुछ कर सकती है, लेकिन आप इसके कपड़े देख के, इसका घर देख कर के आपको अंदाज़ा लग सकता है कि, कि इस तरह के परिवार, इस तरह के माहौल में रह कर के भी इन्होंने वह कारनामा कर दिखाया है कि लोग सोचेंगे भी इस goldmedal को लाने के लिए।
बहरहाल आप लोग बने रहिए हमारे Johar News के साथ और तमाम तरह की खबरें हम बताएंगे कि शहर में किन्होंने क्या किया है ख़ास। तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेटी के लिए एक लाइक ज़रूर करें। और यदि आप लोग भी नीरा कुमारी के लिए कुछ करना चाहते हैं, यदि किसी तरह का मदद करना चाहते हैं, तो आइए मकरो गांव और मिलिए नीरा कुमारी से। धन्यवाद।
गेलबार सिरमा खन संताल परगना रे सेणावान अकिल रिया मार्साले बाम्बी रे संत जेवियर कॉलेज महारो Dumka रे मारांग टोठा रे पसनाव अकान नहा जुग रिया जोतो सनापाब कोते सजाव कान नोवा कॉलेज रे BA, BSc, BCom, BBA, BCA होरा लेकाते पढ़ाव हुयुग कना। गखुड़ और सेणावान लेक्चरर सजावान पुथी बंदी लैब दिनम दिन पनाढ़ाव मारांग खिलोड टंडी audio visual smart classroom wifi और हॉस्टल रिया व्यवस्था स्कॉलरशिप रोजगार रिया व्यवस्था मेनाआ। उसराय पे एडमिशन चालू अकाना। Sant Xavier's college Maharo Dumka. Helpline number double seven six two nine zero six three six three.